बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेके आई हूँ एक और रेसिपी, KHATAY ALOO की रेसिपी। बहुत जल्दी बन जाती है, मैंने बहुत जल्दी बनाई है फास्ट में, आप एंड तक देखिएगा, बहुत अच्छी बनती है ये रेसिपी। चलिए स्टार्ट करते हैं। अ, सबसे पहले मैंने पैन में लिया, ऑयल डाला, दो चम्मच के बराबर मैंने तेल डाला था, बस ज़्यादा नहीं डाला क्योंकि थोड़ा सा ऑयल डालेंगे वरना फिर वो बिल्कुल ऑयली ऑयली हो जाएगा। फिर मैं डाला कटिंग किया हुआ, मैं लहसुन डाला, मैंने चॉप किया था छोटे पीस, वो डाला मैंने इसके अंदर और इसको भुना अच्छी तरह से। जब हल्का सा सुर्ख जैसा हो जाए इसको फ्राई करूँगी अच्छी तरह से। और मेरी रेसिपी कैसी लग रही है आप मुझे ज़रूर बताइए कमेंट में। और, और कौन सी रेसिपी मैं लेके आऊँ रमज़ान के हिसाब से आप मुझे बताइएगा। ये सब अच्छी तरह से जब भुन गया लहसुन तो मैं डालूँगी थोड़ा सा इसके अंदर करी पत्ते डालूँगी। करी पत्ते तो डालने से इसका तो टेस्ट अच्छा आ जाता है, तो मैं वो डाल दूँगी करी पत्ते इसके अंदर और उसको फिर भूनूँगी, तेल के अंदर फ्राई करूँगी। तेल के अंदर फ्राई करने के बाद मैं डालूँगी मसाले इसके अंदर और जल्दी डालेंगे, हल्की आंच रखेंगे क्योंकि मसाला फिर फ़ौरन जल जाता था, इसलिए स्लो आंच रखेंगे हम, फास्ट नहीं रखेंगे, तेज़ नहीं रखेंगे आंच को। पहले थोड़ी सी हल्दी डालूँगी, बहुत ज़्यादा भी मसाला नहीं डालेंगे क्योंकि फिर वो बहुत सिर्फ मसाला बहुत तेज़ हो जाता है, इसलिए जितने आलू है इस हिसाब से आप डाल सकते हैं, जितनी क्वांटिटी है इसके अंदर। मैंने पाँच आलू लिए थे और धनिया ज़ीरा कुटा हुआ जो था मेरे पास वो मैंने डाल दिया इसके अंदर और लाल मिर्ची डाल दी एक चम्मच। थोड़ा तेज़ होती है मिर्ची, थोड़ा अच्छा लगता है ये। और ये मैं फ़ौरन थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि ये मसाले जल नहीं जाए। अगर हम पानी नहीं डालेंगे तो ये जलने का ख़तरा होता है, इसके अंदर भी बू रह जाती है जलने की तेल के अंदर, और तो इसलिए हल्का सा डालेंगे पानी थोड़ा सा और उसको भूनेंगे, थोड़ा अच्छी तरह भून लेंगे। और फिर मैं डालूँगी थोड़ा साबुत ज़ीरा भी डालूँगी इसके अंदर। बहुत अच्छी बनती है आलू, KHATAY ALOO। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मैंने नमक डाला हस्ब ज़ायका, हाफ़ टी स्पून मैंने नमक डाला है इसके अंदर, क्योंकि आलू बॉईल करते हुए भी नमक डालते हैं थोड़ा सा, तो इसलिए। और मैंने जर्दे का रंग डाला थोड़ा सा ताकि उससे कलर आलू के अंदर आता है तो अच्छा लगता है थोड़ा।
Food colour, orange food colour जो होता है वो मैंने डाला इसके अंदर। और मैंने इमली पहले से मैंने इसको भिगो के मैंने इसका पूरा है ना बीज निकाल के मैंने अच्छी तरह इसको कर लिया था, ब्लेंड कर लिया था। जो असल टेस्ट आता है इमली का उसी तरह आता है, वो मैंने डाला इसके अंदर। इमली के पेस्ट को मैंने थोड़ा कम लगा, मैंने थोड़ा और डाल दिया और मैंने थोड़ा बचा लिया क्योंकि रमज़ान में हमें काम आते रहते हैं ये इमली। फिर मैं इसको अच्छी तरह से भूनूंगी, थोड़ा पकाऊंगी मैं इसको। ये देखिए थोड़ा बॉइलिंग आए इसके अंदर तो फिर हम इसको अच्छी तरह से पकाएंगे थोड़ा, ताकि पूरा ये जो इसका पानी है वो खुश्क हो जाए। और साथ में मैं इसके अंदर चाट मसाला भी शामिल करूँगी, हाफ टी स्पून, ज़्यादा नहीं डालूँगी क्योंकि फिर वो बहुत ज़्यादा फिर टेस्ट अजीब सा हो जाता है, इसलिए लिमिट में डालेंगे ना थोड़ा सा तो सही रहता है। अब ये अच्छी तरह से भुन जाएगा। मैंने आलू भी बॉईल कर लिए थे साथ में क्यूब्स में, क्योंकि क्यूब्स में बच्चों को अच्छे लगते हैं और थोड़ा लुक वाइज बहुत अच्छे लगते हैं। ये छिलका रिमूव कर दिया और फिर मैं अब इसके अंदर शामिल कर दूंगी मसाले के अंदर आलू को। बहुत अच्छा टेस्ट आया था इसके अंदर। छोटे क्यूब्स में कटे होते आलू तो बहुत अच्छा लगता है और हर आलू के अंदर मसाला बिल्कुल अंदर लग जाता है। आप इसी तरह ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपके पास आ जाए फ़ौरन, क्योंकि रमज़ान में बहुत सी वीडियो मैं लेके आने वाली हूँ। और लाइक भी कर दीजिएगा मेरी वीडियो को। मैंने अच्छी तरह इसको मिक्स कर दिया मैंने मसाले के अंदर। मैं डिश आउट किया मैंने इसको आलू को। और धनिया मैंने काट लिए थे, मैंने थोड़ा गार्निश के लिए धनिया डाला मैंने इसके अंदर। और मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।